2024 में एक किलोवाट से पाँच किलोवाट solar system कितने रुपए में आप अपने घर पे लगवा सकते हैं? बाईस हजार रुपए से शुरुआत होके और लास्ट कहाँ तक आप ये solar system अपने घर पे लगवा पाएंगे। 2023 में solar system की कीमतों में काफ़ी सारी solar system की कीमतें कम हुई। 2023 के लास्ट तक आते आते solar system की कीमतें स्टेबल हो गई हैं। तो 2024 में solar system की कितनी कीमत रहने वाली है अगर आप एक किलोवाट से पाँच किलोवाट का solar system लगवाना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि तीन तरह की टेक्नोलॉजी होती है solar system में, On-Grid, Off-Grid और हाइब्रिड। सीरीज बना रहा हूं, तो जिस सीरीज को अगर आप अपने घर पे solar system लगवाना चाहते हैं या फिर आप सोलर इंस्टॉलर हैं या फिर दुकान चलाते हैं, सोलर की कोई दुकान आप करते हैं, उन लोगों के लिए ये पूरी सीरीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाने वाली है, क्योंकि इस सीरीज को देखने के बाद में आपको कोई और चीज़ गूगल करने की या यूट्यूब पे वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। किस तरह आपको साइजिंग करनी है, कितने रुपए में सिस्टम लगेगा, कौन सा पैनल लगवाना चाहिए, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी क्या है, ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी क्या है, वो सब मैं आपको लाइव दिखाऊंगा, सबकी कीमतें बताऊंगा, किस तरीके से लगाना है, सारी कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस एपिसोड में मिलने वाली है। तो एपिसोड वन में हम लोग शुरू करेंगे इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाला सिस्टम और सबसे ज़्यादा रिलायबल सिस्टम, यह है Off-Grid सिस्टम। तो पहले Off-Grid में एक से पाँच किलोवाट की सीरीज, फिर पाँच से दस किलोवाट, इसी तरह On-Grid में एक से दस किलोवाट और इसी तरीके से हाइब्रिड में एक से दस किलोवाट। ये पूरी सीरीज मैं आप लोगों के लिए बनाने वाला हूं, तो कृपया कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि ये सीरीज आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपक चौधरी और आप लोगों से रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और पहले से अगर मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आपको बार-बार धन्यवाद। एक और रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि इस जानकारी का लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोग ले पाएं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं Off-Grid solar system की, और इंडिया में सबसे ज़्यादा Off-Grid solar system की बिक्री होती है। अब Off-Grid solar system में क्या है, आप बिजली का कनेक्शन रखना चाहें रख सकते हैं, ना रखना चाहें मत रखिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बिजली के साथ भी और बिना बिजली भी आप इस सिस्टम को चला सकते हैं। कई जगह लोग ऐसे हैं Off-Grid सिस्टम को कि उनको दिन दिन में चलाना है तो विदाउट बैटरी भी चला सकते हैं, और कुछ लोगों का ऐसा है कि दिन और रात चौबीस घंटे उन्हें बिजली उन्हें रखनी ही नहीं है तो भी इस सिस्टम को चला पाएंगे। तो किसी भी solar system को बनाने के लिए तीन चीज़ों की आपको आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहले सोलर इन्वर्टर, फिर बैटरी और सोलर पैनल। चौथे में आपको स्ट्रक्चर और वायरिंग वगैरह लगती है। तो स्ट्रक्चर और वायरिंग तो सभी ही सिस्टम्स की कॉमन है। डिफरेंस है अलग-अलग तरीके के इन्वर्टर की टेक्नोलॉजी है, अलग तरीके की बैटरी की टेक्नोलॉजी है और अलग तरीके की ही पैनल की टेक्नोलॉजी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, मैंने डिफरेंट टेक्नोलॉजी के ये इन्वर्टर लगवाए हुए हैं, बैटरी मैंने लगवाई हुई है, इसी तरीके से डिफरेंट टेक्नोलॉजी के panels भी हैं। तो फ्रेंड, वन बाई वन मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने सिस्टम की साइजिंग कर सकते हैं। तो solar system लगवाने से पहले आपको साइजिंग करना जरूरी है कि कितने किलोवाट का सिस्टम आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। तो उसके लिए आपको साइजिंग करनी है। अब साइजिंग क्या करनी है, आपको इन्वर्टर की साइजिंग करनी है, बैटरी की करनी है और पैनल की करनी है। उसके बाद फिर उसकी प्राइसिंग आपको देखनी है कि कितनी प्राइसिंग है। उसके बाद में फिर आपको उसकी टेक्नोलॉजी देखनी है कि किस किस टेक्नोलॉजी का है, उसके बाद में उसकी प्राइसिंग। तो ये सब वीडियो में मैं आपको कवर करूंगा।
तो सबसे पहले आपको साइजिंग करनी है इन्वर्टर की। आप मैक्सिमम अपने घर पे एक टाइम में कितना लोड चलाते हैं। तो कुछ लोग ऐसे हैं जिनका एक किलोवाट अधिकतम लोड चलता है, कुछ का दो, कुछ का तीन, कुछ का चार, कुछ का पाँच। इस वीडियो में पाँच किलोवाट ही तक करेंगे हम लोग कवर। तो आपको इन्वर्टर आपको डिसाइड करना है कि इन्वर्टर आपको कौन सा लेना करें। जैसे कि आप ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी में बात करें तो जैसे मेरे सामने आप देख रहे हैं ये ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर लगा है, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए ये ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर लगा है, इसके अलावा ये ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी के इन्वर्टर लगे हैं। तो अगर आप ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर ले रहे हैं और वन के का इन्वर्टर है तो अधिकतम आप उस पर छह सौ साढ़े छह सौ वाट तक का लोड चलाते हैं तो ये ठीक है। इससे ज़्यादा आपको लोड चलाना है तो फिर आपको इन्वर्टर बड़ा लेना पड़ेगा। मतलब इसका बहुत कॉमन सा इसका फार्मूला ये है, एक के वी आठ सौ वाट के बराबर होता है ज़्यादातर कंपनीज का। पर बहुत सारी कंपनियां जो अपने मॉडल्स को ग्यारह सौ वी ए, पंद्रह सौ वी ए इस तरह वी ए में करती हैं, उसमें क्या है कि पावर फैक्टर उनका पॉइंट एट से भी कम हो सकता है, पॉइंट सेवन भी हो सकता है, और पॉइंट सिक्स के पावर फैक्टर में भी बहुत सारी कंपनियां यहाँ पे इन्वर्टर बेच रही हैं। मैंने कई सारी कंपनियों के इन्वर्टर देखे हैं, टू पॉइंट फाइव के वी ए लिखा है, पर एक्चुअल जब आप लोड लिफ्ट करेंगे तो पंद्रह सौ वाट भी लोड लिफ्ट नहीं कर पाते हैं वो। तो आपके इन्वर्टर के केवीए पे आपको जाना ही नहीं, इन्वर्टर का आपको देखना है कि कितने किलोवाट का इन्वर्टर है और उस इन्वर्टर को भी आप ट्वेंटी परसेंट छोड़ दीजिए। मतलब जैसे कि आठ सौ वाट का आप इन्वर्टर ले रहे हैं तो आठ सौ वाट के इन्वर्टर पर आप अगर छह सौ वाट का लोड चलाना चाहते हैं तो आठ सौ वाट का आप इन्वर्टर लीजिएगा, क्योंकि किसी भी इन्वर्टर को उसकी मैक्सिमम क्षमता पे नहीं चलाना चाहिए। इन्वर्टर चाहे किसी भी कंपनी का है, अगर आप सौ परसेंट उसकी क्षमता पे चलाएंगे तो आपका इन्वर्टर खराब होने की संभावना आपकी बढ़ जाएगी। एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ले सकता हूँ कि एक कोई व्यक्ति है जिनके घर पे वन एच पी का समरसेबल पंप लगा है और बाकी कूलर पंखा चलता है, समरसेबल चलता है पंद्रह ही मिनट। तो बहुत सारे लोगों का यहाँ पे ये सवाल होता है कि सब केवल पंद्रह मिनट समर चलना है और बाकी तो मेरे घर पे पाँच सौ वाट का लोड है, तो मेरा एक किलोवाट का इन्वर्टर क्या काम कर जाएगा। तो इन्वर्टर एक किलोवाट का नहीं काम करेगा क्योंकि यहाँ पे समरसेबल है और समरसेबल के स्टार्ट होने में तीन गुना तक लोड होते हैं। तो मतलब आपको कम से कम दो से ढाई किलोवाट का इन्वर्टर चाहिए जो कि आपके समरसेबल को लिफ्ट कर पाए। तो आपको पूरा ये देखना है कि सोलर से आपको जो लोड चलाना है उस लोड को चलाने के लिए आपको एक्चुअल में कितने किलोवाट का इन्वर्टर चाहिए। अब इन्वर्टर में ही तीन टाइप की टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेंगी। नंबर एक है पीडब्ल्यूएम इन्वर्टर, दूसरा है एमपीपीटी और तीसरा है ट्रांसफॉर्मर लेस सुपर एमपीपीटी। तीनों ही इन्वर्टर मैंने यहाँ पे लगवाए हुए हैं। ये आप सामने देख रहे हैं, ये है पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी, ये है एमपीपीटी टेक्नोलॉजी और ये है सुपर एमपीपीटी टेक्नोलॉजी। आगे वीडियो में इन सब की मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि कहाँ क्या कैसे होना है और कितनी प्राइसिंग है और उनमें बेसिकली फर्क क्या है। अब दूसरे नंबर पर आपको बैटरी का साइजिंग डिसाइड करना है कि बैटरी आपको कौन सी टेक्नोलॉजी की लेनी है और कितना आपको लोड लिफ्ट करना है। तो सपोज कीजिए कि आपके रात के जो लोड हैं वो है करीब आपका एक रेफ्रिजरेटर चलता है, दो पंखे चलते हैं, रात में चलते हैं, तो एक दो एक पंखा है मतलब सौ वाट, दो पंखे दो सौ वाट, दस घंटे चल रहे हैं तो दो यूनिट का हो गया। और इसके अलावा भी रेफ्रिजरेटर है माना आपका, रेफ्रिजरेटर है आपका मतलब ढाई सौ वाट खाता है सपोज आपका एक घंटे में, और दस घंटे चलना है तो करीब ढाई यूनिट आप रेफ्रिजरेटर की पकड़ सकते हैं। तो करीब साढ़े चार यूनिट का आपको रात में बैटरी बैंक चाहिए। कुछ लोग एसी भी चलाना चाहेंगे तो एसी के लिए भी आपको उसी तरह देखना है कि एसी के रात के कंजप्शन कितने हैं, चार यूनिट है, पाँच यूनिट है, छः यूनिट है।
तो उसी हिसाब से आपको बैटरी बैंक डिसाइड करना है। अब यहाँ पे बहुत समझने वाली बात यह है, कहीं से भी आप इस वीडियो को स्किप ना करें। मेरा दावा है कि अगर आपने ये वीडियो कहीं से स्किप नहीं किया तो आप Solar Expert बन जाएंगे। तो यहाँ पे आपको करना यह है बैटरी बैंक में कि माना आपको दो यूनिट का बैटरी रात में आपको बैंक चाहिए, तो दो यूनिट का मतलब अगर आप ट्यूबलर बैटरी पे जाते हैं तो ट्यूबलर बैटरी जैसे कि आप देखते हैं तेजाब वाली जो बैटरी होती है उनको ट्यूबलर बैटरी बोलते हैं। तो ट्यूबलर बैटरी में है क्या कि दो यूनिट आपको डालनी है पर निकाल एक यूनिट पाएंगे। तो और उसमें भी यह है कि स्टैंडर्ड मतलब कि अगर आप एक डेढ़ सौ एच की बैटरी है और बारह वोल्ट की बैटरी है तो, तो करीब दो हज़ार वाट की बैटरी हो जाती है। पर अगर आप चार सौ वाट का लोड लिफ्ट करेंगे तो बैटरी आपकी मात्र ढाई घंटे चलेगी, मतलब एक हज़ार वाट आपको देगी। तो एक हज़ार वाट एक बैटरी दे रही है, दो बैटरी आपको लगानी पड़ेगी दो यूनिट के लिए, तो आपका दो हज़ार वाट आपको निकल के आएगा। ये होगी रात की बात। अगर इसमें आप नॉर्मल लोड चला रहे हैं, मतलब कि पाँच सौ चार सौ वाट का लोड चला रहे हैं तो इतना चल जाएगा। और अगर आपने आठ सौ वाट का लोड लिफ्ट कर लिया, अब आप ये सोचेंगे मेरे पास तो दो, दो बैटरी हैं डेढ़ सौ एच की और मैं समरसेबल चलाऊँ, तो समरसेबल कितना मेरा लेता है, मतलब सात, साढ़े सात सौ वाट लेता है, तो आपके हिसाब से ढाई घंटे चल जाना चाहिए। पर प्रैक्टिकली जब आप चलाएंगे दो बैटरी के इन्वर्टर पे समरसेबल वन एच पी का, तो ज़्यादा से ज़्यादा तीस मिनट या पैंतीस मिनट चलेगा। रीज़न ये है कि ये बैटरी जो ट्यूबलर बैटरी होती है, सी टेन बैटरी होती है, ये हाई लोड के लिए नहीं बनी है। जितना आप हाई लोड देंगे इस बैटरी पे उतना ही इसका बैकअप कम होता चला जाएगा। ये तो मैं आपको सोलर वाली बैटरी की बात बता रहा हूँ, सी टेन की। अगर यहीं पे आपने सी ट्वेंटी बैटरी इस्तेमाल कर ली, बहुत सारे लोगों का ये होता है कि सर मैं सी ट्वेंटी बैटरी लगा लूँ सस्ती पड़ती है। सी ट्वेंटी और सी टेन दो तरह की बैटरी आप मार्केट में देखते हैं। सी ट्वेंटी बैटरी सस्ती है, सी टेन महंगी है। तो सी ट्वेंटी बैटरी में और भी ज़्यादा दिक्कत वाली बात है कि सी टेन बैटरी आपको एक यूनिट का बैकअप दे रही है, वहाँ पे सी टेन बैटरी आपको आठ सौ वाट का ही बैकअप देगी। तो सोलर एप्लीकेशन में आप सी टेन बैटरी का ही इस्तेमाल करें, यहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट वेस्टेज देखने को मिलने वाला है। तो अब आप ये अपना डिसाइड कर सकते हैं कि बैटरी बैंक आपको कितना बड़ा चाहिए। अब तीसरे नंबर पर बात कर लेते हैं पैनल की। पैनल के अंदर मार्केट के अंदर अभी तीन टेक्नोलॉजी अभी तक आपको देखने को मिलती है, चौथी टेक्नोलॉजी भी आपको अब मैं बताने वाला हूं। तो पहली टेक्नोलॉजी में है poly panels. Poly panels blue colour के पैनल आप देखते ही हैं, तीन सौ पैंतीस, तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ पचास वाट का पैनल आपको मिलेगा। और इसमें यह है कि एक किलोवाट का जो पैनल है वो पैनल आपको मैक्सिमम साढ़े तीन से चार यूनिट बना के देगा एक दिन में। साल की एवरेज की बात कर रहा हूं, हर रोज में आप टेस्ट करेंगे, सर्दियों में टेस्ट करेंगे तो हो सकता है दो यूनिट बनाए, गर्मियों में पांच यूनिट छह यूनिट भी बना सकता है। तो एवरेज होता है चार यूनिट का। इसी के साथ मोनोपर्क की अगर हम लोग बात करें तो मोनोपर्क जो हाफ कट टेक्नोलॉजी है उसके अंदर आपको पांच यूनिट मिल जाएगा एक किलोवाट पैनल से। और एंटी बायफेशियल में अगर आप जाएंगे तो करीब साढ़े पांच से छह यूनिट आपको मिल जाएगा एक किलोवाट में। अब आपको यहाँ पे दो चीजें देखनी है, एक तो यह है कि कितने किलोवाट तो आपकी बैटरी को चाहिए चार्ज करने के लिए, तो उतने किलोवाट को आप हटा लीजिए। माना आपकी दो डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी है तो चार यूनिट चाहिए आपको चार्ज करने के लिए, तो चार यूनिट आप साइड कर दीजिए। बाकी पैनल आपने माना एक किलोवाट लगाया हुआ है और बायफेशियल एन टाइप लगाया हुआ है, तो केवल आपकी दो यूनिट बची। अब दो यूनिट आपको अपने घर में खर्च कर लेनी है। तो आपको इस तरीके से साइजिंग करनी है कि जितना आपकी बैटरी को चाहिए उतना एक्स्ट्रा आपके पास पैनल हो और बाकी जो पैनल का एक्स्ट्रा जनरेशन बचे वो आप दिन में यूज कर पाएं। तो इस हिसाब से अपने घर की जो साइजिंग करनी होती है, ये डिटेल्स फ्रेंड्स मैंने आपको इसलिए बताई कि ताकि आप खुद से अपनी डिसाइड कर पाएँ कि एक किलोवाट, दो किलोवाट या पाँच किलोवाट, कितने किलोवाट पर आपको जाना है। अब इसमें ही पैनल में एक चौथी टेक्नोलॉजी जो है वो है एच जी टी, जिसको अभी शायद आप इंडिया में नहीं जानते हैं, पर वो टेक्नोलॉजी इंडिया में सबसे एफिशिएंट टेक्नोलॉजी है और आने वाले 2024 में आपको देखने को मिलेगी। तो उससे रिलेटेड भी आपको मेरे वीडियोज आगे भविष्य में देखने को मिलने वाले हैं। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि ये इनकी कीमत कितनी रहने वाली है। इन्वर्टर में तीन टेक्नोलॉजी बताई, P W M, M P P T और सुपर एम पी पी टी। तो तीनों को ही मैं आपको दिखा देता हूं। आप ये देखिए, ये मेरे सामने आप देखें, ये 12 वोल्ट का पीडब्ल्यूएम इन्वर्टर है, ये 24 वोल्ट में है, ये 2 केवीए में है, ये 1 केवीए में था, ये 2 केवीए में है और ये 3 केवीए में 24 वोल्ट है। अब इन तीनों में फ़र्क ये है कि ये वाला जो है ये करीब 2200 वाट का लोड लिफ्ट कर सकता है, ये करीब 1600 वाट का लोड लिफ्ट कर सकता है और ये करीब 750 वाट का लोड लिफ्ट कर सकता है। इस पर बैटरी लगेगी 12 वोल्ट का ही इन्वर्टर है तो एक लेड एसिड की, इस पर लगेंगी दो लेड एसिड की और इस पर लगेंगी दो लेड एसिड की बैटरी। तो अब इस इन्वर्टर की जो कीमतें हैं वो भी मैं आपको हाथों हाथ बता देता हूं, आप इसी हिसाब से अपना ये सिस्टम निकाल पाएंगे। ये है अट्ठासी सौ चौदह रुपये का केवीए की जो कीमत है ये है सोलह हज़ार छः सौ चौबीस रुपये और थ्री केवीए की है इक्कीस हज़ार प्लस जीएसटी। तो लगभग इसी कीमत में आपको और कंपनी के भी ये मॉडल मिल जाएंगे। इस इन्वर्टर में क्या है कि एवीआर फीचर अंदर दिया हुआ है और ये सोलर इन्वर्टर नहीं है, ये सोलर पीसीयू है। तो इन्वर्टर और पीसीयू में फर्क ये होता है कि पीसीयू में आप खुद से इसकी सेटिंग कर पाएंगे। तो आपको बैटरी लेड एसिड लगानी है, लिथियम लगानी है, चार्जिंग अपने हिसाब से सेट करनी है, तो सारे काम आप खुद से इसमें कर पाते हैं। बाकी जो inverters होते हैं, इन्वर्टर में आपको कुछ नहीं कर पाएंगे, बटन होता है, बटन के हिसाब से आपको सेटिंग करनी होती है। इसमें सॉफ्टवेयर के हिसाब से आप सेटिंग अपना कर लेंगे। तो ये है एवीआर टेक्नोलॉजी और एवीआर में पीसीयू है। अगर पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी पे जाना है, ये सस्ती टेक्नोलॉजी है, इसमें क्या है कि जितना सोलर आ रहा है उतना ही सोलर से आपकी बैटरी चार्ज होती है। तो ये सस्ती टेक्नोलॉजी में आप पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी पे जा सकते हैं। अब फ्रेंड्स बात आ जाती है एमपीपीटी की। बहुत सारे लोग आपने देखा होगा एमपीपीटी, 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 और एमपीपीटी का आपको लोग बोलते हैं कि साहब एमपीपीटी क्या करता है कि सोलर पैनल से एक्स्ट्रा जो उसके पॉइंट्स होते हैं उन पॉइंट्स को सर्च करता है और ज़्यादा एनर्जी आपको दे देता है। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं है, ये लोगों को जानकारी है नहीं तो इस तरह की रूमर्स करते हैं। एमपीपीटी और पीडब्ल्यूएम में टेक्नोलॉजी वाइज अगर आप समझेंगे तो एक पैनल के अंदर आपको दो चीज़ें मिलती हैं, वोल्ट और एम्पियर। तो एक पैनल में ज़्यादा टाइम वोल्ट रहता है, जैसे ही आप पैनल को टेस्ट करेंगे, आप सुबह में छः बजे भी टेस्ट करेंगे तो माना आपका एक चौबीस वोल्ट का पैनल है तो करीब पैंतालीस वोल्ट उसके अंदर बन चुके हैं, पर एम्पियर वहाँ पे जीरो एम्पियर के आसपास होता है। तो ये एमपीपीटी क्या करता है कि वोल्ट को ड्रॉप करेगा और वोल्ट और एम्पियर जैसे एक दूसरे के अपोजिट चीज़ें हैं, आप जानते ही हैं, तो वोल्ट जैसे ही ड्रॉप होता है वैसे ही एम्पियर बढ़ जाता है। तो आपको उस कंडीशन में भी आउटपुट मिल जाता है कि लो लाइट कंडीशन है, बादल का मौसम है, सुबह शाम की बात है, तो उस टाइम आपको ज़्यादा एनर्जी इस वाले सिस्टम से मिल जाती है। तो इसको एमपीपीटी बोलते हैं। एमपीपीटी का मैंने आपको फंक्शन बता दी कि वोल्ट को ड्रॉप करता है और एम्पियर को बढ़ा देता है। पीडब्ल्यूएम और एमपीपीटी में जब भी आप फर्क देखेंगे तो जैसे पीडब्ल्यूएम ये मैंने आपको बताया कि ये 24 वोल्ट का इन्वर्टर है, तो इसमें मैक्सिमम आप अधिकतम इसकी जो बैटरी क्षमता है, मतलब 24 वोल्ट की क्षमता है बैटरी की, तो 24 वोल्ट का आप डबल कर लीजिए 48 वोल्ट, मैक्सिमम पर 48 वोल्ट का ही पैनल इसके ऊपर लगा सकते हैं। 48 वीओसी की बात कर रहा हूं मैं, 48 वीओसी होती है 24 वोल्ट के पैनल में, तो इस पर अधिकतम आप 24 वोल्ट का पैनल लगा पाएंगे। ये 12 वोल्ट का है, 12 वोल्ट का इसके ऊपर आप पैनल लगा पाएंगे।
जो जनरल बोलचाल में बोलते हैं, बारह वोल्ट के पैनल की वीओसी होती है साढ़े बाईस, तो साढ़े बाईस वीओसी। अब इस एमपीपीटी पे इसकी जो बैटरी है, बैटरी वोल्टेज का चार गुना आप पैनल लगा सकते हैं, चार गुना वीओसी का पैनल लगा सकते हैं। तो जैसे कि ये बारह वोल्ट का वन के का इन्वर्टर है, साढ़े सात सौ वाट का आप इस पर लोड लिफ्ट कर सकते हैं, चौबीस वोल्ट का पैनल लगा सकते हैं। तो चौबीस वोल्ट के पैनल की जो वीओसी होती है वो करीब फोर्टी एट वीओसी तक होती है, तो फोर्टी एट वीओसी तक का पैनल आप इसके ऊपर लगा पाएंगे। इसी तरह ये दूसरा मैं आपको मॉडल दिखाऊं, अभी टू पॉइंट फाइव के का मॉडल है, ये स्पेशल कॉपर मॉडल है। तो कॉपर मॉडल में नॉर्मली आप इंडिया में देखेंगे तो कॉपर मॉडल में आपको इन्वर्टर नहीं मिलेंगे, पर स्पेशली ये वाले मॉडल को हम लोग कॉपर में बनाते हैं। ढाई के के इन्वर्टर पे करीब दो किलोवाट का लोड लिफ्टिंग मिल जाती है। तो मतलब एसी भी डेढ़ टन का जो नॉर्मल इन्वर्टर एसी होते हैं उनको भी ये चला सकता है, और वन एच पी का समरसेबल और बाकी सारे लोड आप इस पर चला पाएंगे। एक काफ़ी पॉपुलर प्रोडक्ट है नेक्सस का। इस पर बैटरी वोल्ट हो गया चौबीस, पर इसकी वीओसी आपको मिल जाती है, वो चौबीस का आप चार गुना कर लीजिए, मतलब हंड्रेड के आसपास आपको वीओसी का पैनल लगा पाएंगे। मतलब कि दो पैनल की सीरीज जो चौबीस वोल्ट के पैनल होते हैं उस पर आप इस पर लगा पाएंगे, दो पैनल की सीरीज आप इस पर कर पाएंगे। अब ये जो मैंने आपको इन्वर्टर बताया ये केवीए में है। तो केवीए में मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि ये वाला वन केवीए है तो मतलब साढ़े सात सौ वाट का लोड लिफ्टिंग अधिकतम मैं बता रहा हूँ इस पर, जो कि एक्चुअली आठ सौ वाट का इन्वर्टर है। इसी तरह ये वाला जो इन्वर्टर है ये टू पॉइंट फाइव के है, ये करीब दो किलोवाट का इन्वर्टर है। और अगर आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे जाना है और एडवांस टेक्नोलॉजी पे जाना है तो फिर आप सुपर एमपीपीटी पे जा सकते हैं। अब सुपर एमपीपीटी में जितने केवीए है उतने किलोवाट बन जाता है, मतलब यहाँ पे पावर लॉस आपकी जीरो, मतलब जैसे कि यहाँ पे पावर लॉस आपका ट्वेंटी परसेंट आप देखने को पा रहे हैं ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी में, यहाँ पे आपका पावर लॉस ऑलमोस्ट जीरो हो जाता है। तो एमपीपीटी की अगर एफिशिएंसी की बात तो सत्तानवे से निन्यानवे परसेंट तक इसका एमपीपीटी इफिशिएंट होता है। अब ये पाँच केवीए का इन्वर्टर है जिसको आप पाँच किलोवाट भी बोल सकते हैं, मतलब पाँच केवीए इक्वल टू पाँच किलोवाट यहाँ पे हो जाता है, पूरे पाँच किलोवाट का लोड लिफ्ट कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का जो पाँच केवीए का इन्वर्टर है उस इन्वर्टर से आप अधिकतम साढ़े तीन किलोवाट का लोड लिफ्ट कर सकते हैं, पर इस इन्वर्टर से आप करीब पौने पाँच किलोवाट का लोड लिफ्ट कर सकते हैं। तो नॉर्मली अगर आप ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी से कंपेयर करें तो सात केवीए का जो ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर है, जितना लोड वो लिफ्ट कर सकता है उतना लोड ये वाला इन्वर्टर लिफ्ट कर सकता है। तो ट्रांसफार्मर लेस टेक्नोलॉजी का एक ही फायदा है। अब इसमें क्या है कि सुपर एमपीपीटी में क्या है कि जैसे मैंने अब आपको बताया कि जितना बैटरी वोल्टेज है उसका आप दस गुना कर लीजिए, ये है सुपर एमपीपीटी, उतनी बड़ी वीओसी का पैनल लगा पाएंगे। तो इसमें क्या है कि ये अड़तालीस वोल्ट का इन्वर्टर है, तो इस पे आप पाँच सौ दस गुना कर लीजिए तो पाँच सौ वीओसी हो जाती है। तो पाँच सौ वीओसी का भी पैनल आप इसके ऊपर लगा पाएंगे। आप ये समझिए कि अगर आपने पाँच सौ अस्सी वाट के पैनल लगाए हुए हैं, पकड़ लीजिए नौ पैनल को आप इसके ऊपर सीरीज करके लगा सकते हैं। नौ पैनल की सीरीज, मतलब आपको कोई पैरेलल नहीं करना है। आप देखेंगे कि सुबह साढ़े पाँच बजे आपका इन्वर्टर वर्किंग करना शुरू कर देगा। लो लाइट कंडीशन कितनी भी है, कोई इतना भी बुरे से बुरा आपने पैनल लगाया हुआ है, फिर भी ये इन्वर्टर आपका काम करता रहेगा। तो ये तो हो गया फाइव किलोवाट का ट्रांसफार्मर लेस इन्वर्टर। और ये अब मेरे सामने देख रहे हैं, ये है फाइव के वी ए का विद ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी, ये ट्रांसफार्मर टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर है, तो आप ये भी ले सकते हैं। अब इसमें जैसे मैंने आपको बताया वीओसी इसकी 48 वोल्ट का ये इन्वर्टर है, तो वीओसी जो है इसकी इसकी चार गुनी आप कर लीजिए तो करीब 200 वीओसी इसकी हो जाती है। तो 200 वीओसी का आप पैनल इसके ऊपर लगा पाएंगे, मतलब कि चार पैनल को सीरीज आप इसके ऊपर कर पाएंगे। मैक्सिमम लोड लिफ्ट आप इस पर चार किलोवाट का इन्वर्टर है तो साढ़े तीन किलोवाट का लोड इसके ऊपर लिफ्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं कीमत की आपको बात बताऊं तो आप ये वाले जो इन्वर्टर है जो वन के वी का हमारा एमपीपीटी है ये दस हज़ार चार सौ चौबीस रुपये। ये जो ढाई के वी का मैंने आपको मॉडल बताया इसकी कीमत है उनतीस हज़ार प्लस जीएसटी की, ये कॉपर मॉडल है स्पेशली। और जो मैंने आपको ये स्टार का फाइव के वी का मॉडल बताया इसकी कीमत है इक्यावन हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये। और ये जो इन्वर्टर मैंने आपको बताया ट्रांसफॉर्मर लेस, ये है पचहत्तर हज़ार रुपये। अभी जितने भी इन्वर्टर की मैंने आपको कीमत बताई ये सब जीएसटी इसमें एक्स्ट्रा है, जीएसटी मैंने जोड़ी नहीं है। जीएसटी इसलिए नहीं जोड़ी है क्योंकि इन्वर्टर को खाली आप इन्वर्टर बाई करेंगे तो अट्ठारह परसेंट जीएसटी मिलेगी आपको, पर इसी इन्वर्टर को अगर आप सोलर पैनल के साथ में और बैटरी के साथ में बाई करेंगे तो बारह परसेंट जीएसटी हो जाती है। तो इसलिए मैंने जीएसटी इस पे नहीं जोड़ी है, किसी भी मॉडल पे मैं जीएसटी जोड़ के नहीं बता रहा हूँ, जितने भी मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ ये सब जीएसटी इन पे एक्स्ट्रा है, तो जीएसटी आपको अपने हिसाब से जोड़ लेनी है। तो ये एक के वी से पाँच के वी के मैंने आपको सारे इन्वर्टर बताए। अब बात कर लेते हैं बैटरी पे। तो बैटरी पे जैसे मैं आपको बताऊं कि तीन तरह की बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। सी टेन की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, तो सी टेन बैटरी की जो प्राइसिंग है वो है डेढ़ सौ एम्पियर का एक मॉडल है, डेढ़ सौ एम्पियर में आपको बारह हज़ार रुपये, एक सौ पैंसठ एम्पियर में तेरह हज़ार पचास रुपये और दो सौ एम्पियर में चौदह हज़ार सौ रुपये। और ये बैटरी, ये जो मैं आपको प्राइसिंग बता रहा हूँ ऑलमोस्ट ज़्यादातर कंपनियों की प्राइसिंग आपको यही मिलेगी। मैं आपको नेक्सस की प्राइसिंग बता रहा हूँ, पर किसी बैटरी की सौ दो सौ प्लस हो सकती है, माइनस हो सकती है। अब नेक्सस की इस बैटरी में खासियत यह है कि पाँच साल आपको वारंटी मिलती है, तीन साल फ्री, अगले दो साल में बैटरी खराब हो जाए फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट और एमआरपी पर आप नई बैटरी ले सकते हैं। तो इंडिया की सबसे सस्ती बैटरी में काउंट होती है और सबसे बेस्ट इसका बैटरी का रिजल्ट है और वारंटी भी सबसे ज़्यादा है, क्योंकि 50 परसेंट आप बैटरी को पाँच साल में भी बदल पा रहे हैं। अब आपका ये सवाल होगा कि नहीं साहब मेरे को जो है, मेरे को ये नहीं चाहिए, लेड एसिड के साथ नहीं जाना, मेरे को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ में जाना, लिथियम के साथ में जाना है। तो लिथियम के साथ में जैसे आप ये मेरे सामने देख रहे हैं, ये बारह वोल्ट की आप बैटरी देखें लिथियम की, ये बारह वोल्ट की बैटरी है, ये आप देख रहे हैं ये चौबीस वोल्ट की बैटरी है, और ये आप मेरे सामने देख रहे हैं ये अड़तालीस वोल्ट की बैटरी है। तीनों ही बैटरी को माना आपको इस बैटरी को दो सौ एच बनाना है तो दो बैटरी जोड़ दीजिए, दो सौ एच बन गई। इसको आपको दो सौ एच बनाना है तो दो बैटरी जोड़ दीजिए, अब दो सौ एच बन गई। तो मतलब इन लिथियम की कितनी भी बैटरी को जितने एच आपको बनाना है, नंबर ऑफ बैटरी आप जोड़ते चले जाइए, वो बैटरी का एच बढ़ता चला जाएगा। यहाँ पे आपको फायदा ये मिलता है लेड एसिड बैटरी के मुकाबले, जैसे मैंने आपको डेढ़ सौ एम्पियर का बैटरी का एक एग्जांपल दिया था, तो डेढ़ सौ एच बैटरी के साथ में दिक्कत ये थी कि दो यूनिट आपको उसमें डालनी थी, एक यूनिट वो निकाल पा रहा था। पर यहाँ पे आप इस बैटरी को चार्ज करने में माना दो यूनिट डालेंगे, ये चौबीस वोल्ट की बैटरी है हंड्रेड एच की, तो दो ही यूनिट इससे निकाल पाएंगे। तो मतलब नॉर्मली आप 180 एम्पियर की जो ट्यूबलर बैटरी है जितना बैकअप 180 एम्पियर की ट्यूबलर की 12 वोल्ट की बैटरी देती है, उतना बैकअप यहाँ पे 100 एएच की 12 वोल्ट की बैटरी से मिल जाता है। 12 वोल्ट की बैटरी में आपके हर रोज एक यूनिट बच जाती है चार्जिंग की, और 48 वोल्ट की बात करें तो चार यूनिट बच जाती है, 24 वोल्ट की बात करें तो दो यूनिट बच जाती है। तो इतनी तो हर रोज इसमें बिजली बच रही है। अब बैटरी की वारंटी की बात करो तो ये बैटरी लॉन्ग वारंटी के साथ में आती है, पंद्रह साल की वारंटी है, पहले तीन साल में खराब होगी फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज हो जाएगी, अगले पंद्रह साल में फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट ऑन एमआरपी पे कभी भी आप इस बैटरी को चेंज कर सकते हैं। इसके सिवा इन बैटरियों में बहुत सारे और भी फीचर हैं, तो आप मेरी और कुछ वीडियोज हैं तो आप उनमें इनके फीचर्स बैटरियों के चेक कर सकते हैं। अब बात आ जाती है पैनल की, तो पैनल में जैसे 12 वोल्ट का अगर आपको पीडब्ल्यूएम लगाना है, इन्वर्टर लेना है, तो 12 वोल्ट का ही उसके ऊपर पैनल लगेगा। अब 12 वोल्ट का जो पैनल होता है वो थोड़ा सा महँगा होता है, तो 12 वोल्ट के अगर मैं पैनल की आपको बात बताऊं तो करीब मार्केट में आपको पैंतीस रुपए वॉट आपको मिलने वाला है, पैंतीस रुपए प्लस जीएसटी पर वॉट की बात कर रहा हूं मैं। तो 12 वोल्ट के अंदर आपको 210 वोल्ट का पैनल मिल जाएगा, बायफेशियल में आपको 230 वोल्ट का पैनल मिल जाएगा, या फिर 175, 180 वोल्ट का पैनल आपको मिल जाएगा। करीब पैंतीस रुपए वॉट पैनल है और करीब 500-600 वाट तक आप पैनल उसके ऊपर लगा सकते हैं। अब इसके सिवा दूसरा जो सबसे ज़्यादा बिकने वाला पैनल है वो है 24 वोल्ट का। मार्केट में सभी कंपनियों का आपको 24 वोल्ट का ही पैनल देखने को मिलता है। तो उसके अंदर जो आपको पी टाइप का पैनल है जो आप देखते हैं 550 वाट, 545 वाट, जिसकी 25 साल वारंटी कंपनियां करती हैं, तो उस पैनल की कीमत है लगभग पच्चीस रुपए वाट प्लस जीएसटी। तो एक किलो वाट का पैनल आपका पच्चीस हजार रुपए का हो जाता है, पच्चीस हजार प्लस जीएसटी का हो जाता है एक किलो वाट का। तो आप सस्ते में वो वाला पैनल ले सकते हैं। इसके सिवा आप अगर आपको और अच्छे में लेना है तो आप एन टाइप बायफेशियल के साथ में जा सकते हैं। सबसे मतलब आज की डेट में तो सबसे इंडिया का सबसे अच्छा ही पैनल है। तो करीब आपको चौंतीस रुपये प्लस जीएसटी में मिल जाएगा, मतलब एक किलो वाट पैनल आपको चौंतीस हज़ार प्लस जीएसटी में। तो इंडिया में इससे ऊपर टेक्नोलॉजी का पैनल अभी अवेलेबल नहीं है, शायद अगले साल तक आपको कुछ और पैनल की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, तो वो उस टाइम की बात है। तो फ्रेंड्स ओवरऑल अगर आप जोड़ेंगे तो आप ये देखेंगे कि बाईस हज़ार रुपये से शुरू हो जाता है। जैसे कि एक इन्वर्टर मैंने आपको बताया आठ हज़ार रुपये का वन के का इन्वर्टर ये वाला, और इसके साथ ही बैटरी, आपने बैटरी आप बारह हज़ार रुपये की ले सकते हैं, तो करीब बीस हज़ार, बीस बाईस हज़ार रुपये में आपको वन किलोवाट का इन्वर्टर बैटरी हो गया आपका, ये कम से कम हो गया। इसके सिवा आपका चौथा खर्चा जो हो जाता है वो हो जाता है आपका स्ट्रक्चर और वायरिंग का। तो फ्रेंड्स दस रुपए से लेके पंद्रह रुपए पर प्रति वॉट के हिसाब से स्ट्रक्चर और वायरिंग का खर्चा आता है, डिपेंड करता है आपकी लोकेशन क्या है। आपका जैसे एक ही फ्लोर है घर का, तो एक मतलब एक फर्स्ट फ्लोर पर आप लगवा रहे हैं तो वहाँ पे खर्चा कम आएगा, लेंटर का आपका मकान है, कंक्रीट का मकान है, कम आएगा। टीन शेड है, टीन शेड पे अगर मोनोरेल के साथ में आप सोलर पैनल लगवाएंगे तो वहाँ पे आठ नौ रुपये में वाट में ही आपका काम हो जाएगा। पर अगर आपका जो दो मंजिल मकान है या तीन मंजिल मकान है, बायफेशियल पैनल ले रहे हैं और आपको नीचे इतना स्पेस चाहिए कि आप पूरा निकल पाए वहाँ से, तो ये डिपेंड करता है आपकी साइट पे, तो करीब दस रुपये से पंद्रह रुपये वाट तक का भी खर्चा उसमें आ जाता है। अब ये जो installation में मैं आपको खर्चा बता रहा हूं, अब इसमें स्टैंडर्ड आपको मिलेगा स्ट्रक्चर, installation, उसकी वायर पैनल से जो आपका पीसीयू है वहां तक की वायरिंग, इसके अलावा आपको अर्थिंग और एलए, ये सारे आपको इस 10 से 15 रुपये वाट के बीच में मिल जाते हैं। अब इसमें अगर आप खुद से बनवाना चाहें तो इसे बनाने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर आप नेक्सस से कोई प्रोडक्ट ले रहे हैं और आप खुद से installation कराना चाहते हैं तो हम installation में आपकी पूरी हेल्प कर देंगे। तो जो पंद्रह रुपये वाट का खर्चा है वो खुद से अगर आप करा लेंगे तो आठ रुपये वाट में ही आपका सिमट जाना है। तो आप खुद से चाहें तो खुद से भी installation करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हुई एक किलोवाट से पाँच किलोवाट तक की बात। आप खाली लेड एसिड बैटरी ले रहे हैं तो खाली लेड एसिड बैटरी पर अट्ठाईस परसेंट जी है, लिथियम बैटरी पे अट्ठारह परसेंट जी है। इसी तरह पीसीयू है, पीसीयू पर अट्ठारह परसेंट जी है और बाकी आप एसपीजीएस के साथ में लेंगे तो बारह परसेंट जीएसटी पे आपको मिल जाएगा। मैंने कोशिश की है इस वीडियो में कि आपके सभी सवालों के आंसर मैं आपको दे पाऊं। मैं भी कुछ आपके सवाल छूट गए हों तो आप मुझे कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये सवाल छूटे हैं। तो अगली जो इसकी नेक्स्ट सीरीज में बनाऊंगा पाँच से दस किलोवाट की, उस सीरीज में मैं आपके सभी सवालों के आंसर जो इस वीडियो में छूट गए हैं आपको देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अन्य लोगों तक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में।